Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं आ गया हूं एक और लर्निंग वीडियो को लेकर। तो आज हम ट्रेड करेंगे AUD USD पे, ठीक है। जो AUD USD पे हम आज ट्रेड करेंगे, क्योंकि मैं बेसिकली ट्रेड करता हूं हमेशा यूरो USD पे। आप लोगों को पता होगा मैं यूरो USD पे हमेशा ट्रेड लेता हूं, लेकिन आज मैं ले रहा हूं AUD USD पे, क्योंकि जो आज यूरो USD का पेयर है वो स्टेबल नहीं है, या फिर एक तरीके कह सकते हैं कि आज न्यूज़ है उसके अंदर। अभी इस टाइम न्यूज़ चल रही है और अभी मैं ट्रेड लूँगा तो वो लॉस हो सकती है, मेरा अमाउंट जा सकता है, ठीक है। और अभी मेरा अब अमाउंट आप देख सकते हैं, मेरा चवालीस हज़ार रुपये का एक अमाउंट है और इस अमाउंट को मैं इसको मैं मैक्सिमम फिफ्टी या सिक्सटीन थाउजेंड तक करके उससे या फिर उसके आसपास तक कर लूँगा, ठीक है। तो अभी मैं पहले एक मुझे अपॉर्चुनिटी दिख रही है यहाँ पे डाउन के साइड, मतलब कि ये वाली कैंडल हमें हमारी डाउन बनेगी, तो मैं यहाँ पे एक अपना कैपिटल इन्वेस्ट करूँगा सिक्स सिक्स के, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिक्स के अपना सेलेक्ट कर लिया है और मैं पहले थोड़ा सा इसको ऊपर जान दूंगा या फिर थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी मिलते ही, जैसे कि अगर ऊपर हल्की सी भी ऊपर ग्रीन बनती है तो मैं यहाँ से एक ट्रेड ले लूँगा। लेकिन ये मुझे लग रहा है ये ग्रीन नहीं बनेगी, शायद डायरेक्ट ही नीचे आ जाएगी। अभी मैं थोड़ा सा इसका वेट कर लेता हूँ, जैसे कि अभी यहाँ पे मुझे ट्रेड लेना सही रहेगा, ठीक है। ये वाली ट्रेड आराम से हमारी विन हो जाएगी, ये एक तरीके से बिल्कुल आराम से विन हो जाएगी। कैसे आप देख सकते हैं यहाँ का मोमेंटम कैसा है, ठीक है। यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, यहाँ से अच्छा खासा बिल्कुल, यहाँ पे एक न्यूज़ थी, आप देख लीजिएगा, न्यूज़ मार्केट में आती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक न्यूज़ थी, इसके बाद सीधा सीधा कैंडल अप गई और उसके बाद यहाँ से क्या हुआ, यहाँ मोमेंटम हमारा डाउन की तरफ हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमारा मोमेंटम डाउन की तरफ हो चुका है और ये जो हमारी डोजी है, इस डोजी ने क्या करा है, जो मोमेंटम हमारा कन्वर्ट कर दिया किस तरफ, डाउन मोमेंटम की तरफ, ठीक है। आप देख सकते हैं डोजी कितनी वीक बनी है, इसका मतलब है जो हमारा मोमेंटम अब डाउन जाएगा, ठीक है। ये आपको देखने की, ये सब चीज़ें आपको नोट करनी होंगी किस तरीके से क्या हो रहा है मार्केट में, ठीक है। तो ये वाली आराम से हमारी जो ट्रेड है विन हो चुकी है। मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, जैसे कि आपको दिख जाए कि कहाँ पे विन हुई है। यहाँ पे हमारी ट्रेड विन हो गई, कोई नहीं, ठीक है। मैंने कहा था ये रेड बनेगी तो ये रेड बन गई, ठीक है। ये साइकोलॉजी होती है एक तरीके से, अगर इसको सीखना पड़ता है, थोड़ा टाइम लगता है इसको सीखने में, कोई नहीं। अभी मेरा, अभी भी मेरा फिफ्टीन अभी नहीं हुआ है मेरा, जो मैंने आपको बताया कैपिटल, उसको वहाँ तक रीच करना है आज मुझे। तो अब मैं सेवन के का इन्वेस्टमेंट रखूँगा, ठीक है। मैंने सेवन के का इन्वेस्टमेंट अपना रख लिया है और ये वाली I think green होगी क्योंकि और टाइम भी निकल चुका है, कोई नहीं। अगर ये वाली ग्रीन होती है तो मैं नेक्स्ट दोबारा से एक और रेड की तरफ जाऊंगा, अगर ये रेड होती है तो मैं ग्रीन की तरफ जाऊंगा, ठीक है। मैं आपको बाद में बताऊंगा कि मैं क्या देख के ट्रेड लेता हूँ और क्या नहीं देख के ट्रेड लेता हूँ, ठीक है। ये सब चीज़ें देखने की होती है मार्केट में। और अभी हमारा मोमेंटम कहाँ जा रहा है, सही है, ठीक है, बहुत कुछ अच्छा अच्छा कुछ चल रहा है। और अब ये हमारा मतलब कि ये रेजिस्टेंस है सबसे ऊपर अभी, तो ये रीच हमारा नहीं हुआ, यहाँ तक नहीं पहुँचा हमारा मोमेंटम, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा वेट कर लेते हैं, जैसे मैंने आपको बताया अगर ये ग्रीन बनती है तो हम रेड लेंगे, अगर ये रेड बनती है तो हम ग्रीन लेंगे, ठीक है। ये क्या बनी है, ग्रीन, तो हम रेड लेंगे, ठीक है। तो थोड़ी ऊपर जान देंगे, उसके बाद हम यहाँ पे थर्टी सेकंड में एक ट्रेड प्लेस कर देंगे, ठीक है। तो जैसे कि अभी हम पे टाइम है, लेकिन हम यहाँ एक ट्रेड ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है ये रेडी बनेगी और अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। और आप देख सकते हैं ट्रेड लगाते ही किस तरीके से मोमेंटम अप डाउन होने लग गया। क्यों होने लग गया, क्योंकि ये वाली आराम से विन हो जाएगी इसलिए होने लग गया, ठीक है। तो थोड़ा इसका वेट कर लेते हैं, जैसे कि अभी एक और ट्रेड हम यहाँ ले सकते हैं, जैसे कि अभी मैं पे ले लेता हूँ क्योंकि यहीं पर है हमारी अपॉर्चुनिटी। मैंने दो ट्रेड यहाँ इन्वेस्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो हो सकता है इन दो ट्रेड में हमारा आज का जो कैपिटल है वो रीच हो जाए और आपको नेक्स्ट दिन या फिर उसके अगले दिन आपको दिखे विड्रॉल मैं डाल दूंगा ग्रुप में, ठीक है, विड्रॉल निकाल लूँगा क्योंकि मैंने बहुत टाइम से अभी विड्रॉल लास्ट वाला विड्रॉल डाला था, ठीक है। तो इस वाले विड्रॉल को भी निकाल के आराम से अपन लोग मौज करेंगे, <laughs> ठीक है। तो देखिए जब भी आप ट्रेडिंग करें तो अपने माइंड को हमेशा फ्रेश रखिए, ठीक है। जितना फ्रेश आपका माइंड रहेगा उतना अच्छा चलेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया ये रेडी बनेगी, क्यों बनेगी ये चीज़ें मैं आपको बाद में बताऊंगा जब वीडियो एंड होने वाली होगी, या फिर जो ये चीज़ें हैं मैंने अपने कोर्स में डीपली बिल्कुल डीप तरीके से बता रखी है। साइकोलॉजी क्या है कैंडल की, कैंडल क्यों बनती है, रेड क्यों बनती है और, और ग्रीन क्यों बनती है, ठीक है। तो एक और सीक्रेट है जो मैं आपको रिवील करना चाहता हूँ कि जो भी कोई यूट्यूबर है, मतलब जो भी कोई यूट्यूबर ट्रेडिंग के रिलेटेड वीडियो डालता है, वो आपको सारी बातें कभी नहीं बताएगा यूट्यूब पे। अगर वो सारी बातें यूट्यूब पे ही बता देगा तो और उसकी जो नॉलेज है जो उसने गेन करी है, ठीक है, मतलब कि मैं ये नहीं कह रहा कि कोर्स से बंदे से नॉलेज होती है, मतलब नॉलेज ले सकते हैं कोर्स से भी आप ले, ठीक है। तो हम अपन लोग क्या करते हैं, अपन लोग ने अपना कोर्स बना रखा है, ठीक है, एक तरीके से जैसे कि आपको किसी कुछ चीज़ कुछ चीज़ सीखनी होती है तो आप उसके लिए प्रॉपर लर्निंग करते हैं, ठीक है। यूट्यूब से आपको प्रॉपर लर्निंग नहीं आएगी, बस आपका जो बेसिक है वो क्लियर हो जाएगा, लेकिन आपको ये नहीं पता चलेगा कि आपको यहाँ ट्रेड लेनी चाहिए कि यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि मैंने कहा था आपको, मैं अपना सिक्सटीन के मतलब साठ के मतलब साठ हज़ार रुपये अपना मैं कर लूँगा कैपिटल, और मेरा साठ हज़ार रुपये मेरा कैपिटल आप देख सकते हैं हो चुका है। तो अब मेरे को लगता है कि मेरे को ट्रेड नहीं लेनी चाहिए और मैं अब साठ का साठ हज़ार रुपये अपना निकाल के अपना <laughs> मौज करूँगा, ठीक है, कह सकते हैं। कोई नहीं, मतलब कि देखिए ट्रेडिंग जब भी करें और अपने माइंड को हमेशा फ्रेश रखिए जब भी ट्रेडिंग करें। अगर आप किसी चीज़ के फ्रस्ट्रेशन में ट्रेडिंग कर रहे हैं, किसी चीज़ के दबाव में ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपका लॉस ज़रूर होगा, ठीक है। जितना माइंड आपका खुला हुआ होगा उतनी अच्छा आपका प्रॉफिट होगा, ठीक है। हम माइंड को फ्रेश रखिए और फिर ट्रेड करिए आराम से, बहुत अच्छा प्रॉफिट आप अर्न करेंगे। और अगर आपको डीपली तरीके से सीखना है, ठीक है, ये वाली जो बात है थोड़ा ध्यान से सुनिए। अगर आपको डीप तरीके से सीखना है कि मार्केट में ये वाली कैंडल ग्रीन कैसे बन गई, आपको ये चीज़ पता करनी है, तो आपको एक बार कोर्स बाय ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। कोर्स बाय करके देखिए, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बोला ये रेड बनेगी तो ये रेड बनी, क्यों बनी ये मेरे माइंड में पता है, मुझे पता है कि ये रेड क्यों बनी है, लेकिन मैं अगर आपको अच्छे से यहाँ बताने बैठ गया तो ये जो वीडियो है ना पाँच छः सात मिनट की, ये एक दो से तीन घंटे का एक वो बन जाएगा, दो से तीन घंटे की एक पता नहीं कोई पता नहीं फिल्म से बन जाएगी, ठीक है, कह सकता हूँ मैं, ठीक है। दो से तीन घंटे की फिल्म बन जाएगी और हो सकता है जो लोग जिनको इंटरेस्ट है वो देखें और जिनको नहीं है वो भी नहीं देखेंगे, तो मतलब इतनी बड़ी वीडियो को यूट्यूब पे नहीं देखेगा। इसलिए ये वीडियो होती हैं जो यूट्यूब की छः से सात मिनट की होती हैं, इनमें से बताया जाता है कि इस तरीके से आपको ट्रेड ले सकते हैं, इस तरीके से आपको ट्रेड नहीं लेनी, ठीक है। मैंने आपको जो जो बताया वो जो फॉलो करिए और आराम से अपना प्रॉफिट अर्न करिए। और हाँ, जब भी आप ट्रेड लेने बैठे तो मार्क, मार्केट में पहले मार्केट को देख लीजिए, मार्केट में कोई न्यूज़ तो नहीं है, ठीक है। अगर न्यूज़ है तो न्यूज़ के साथ भी आप ट्रेड ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं न्यूज़ के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊँ, ठीक है। तो आप मुझे बता दीजिएगा, डीएम कर दीजिए या फिर आप मुझे पर्सनल आके बता दीजिए कि न्यूज़ के ऊपर एक ट्रेड बन, वीडियो बना दीजिए, क्योंकि मुझे पता है न्यूज़ ट्रेड भी कैसे करते हैं, मैं न्यूज़ ट्रेड भी ले लेता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं उसे बताता नहीं हूँ, जैसे ग्रुप में डालना या वो करना, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें डालने से कोई फ़ायदा तो नहीं है। अगर जो बड़ी चीज़ें होती हैं जैसे कि यूट्यूब पे वीडियो डालना, उनसे हमें लगता है कि हाँ लोगों को समझ आएगा और लोगों को कुछ पता चलेगा कि किस तरीके से मार्केट में कैसे होती है, कैसे नहीं लेते हम, ठीक है। तो मतलब <clears throat> कोई नहीं, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, सात मिनट या आठ मिनट तक हम वीडियो को रखते हैं, उसके बाद अपनी वीडियो को ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जैसा बताया आप देख सकते हैं, ठीक है। मैंने अपना कैपिटल उतना रीच कर लिया है, मैंने जितना रखा था मैं भूल गया, लेकिन कोई नहीं, क्योंकि अब ये विड्रॉल हो जाएगा, उसके बाद पता चल जाएगा आपको, ठीक है। ग्रुप में मैं डाल दूंगा, और अगर अब तक आप टेलीग्राम ग्रुप में हमारे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, और धन्यवाद बस, ठीक है, और क्या, ठीक है, बाय।